आज मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ कि मुंबई की आन बान शान पुजिनिय मुंबा देवी के बारे में इसी मुंबा देवी मंदिर के नाम से ही महाराष्ट्र की राज़दानी मुंबई का नाम रखा गया था और एक जन्वरी के तेन इस मंदिर का माहल कैसा था वो भी मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगी इस मंदिर का इत्यांस लगबक 400 वर्ष पहले का है मुंबा देवी मंदिर की स्थापना मच्छू आरो ने की थी उनका कैना था कि मुंबा देवी संबंदर से उनकी रक्षा करती है आये दोस्तों मुंबा देवी मंदिर की खास बात जानते हैं मुंबादेवी मंदिर महाराष्ट्र के दक्षिणी मुंबई में बुलेश्वर इलाके में प्रसिद्ध मंदिर है। और सबसे खास बात यह हैं कि इस मंदिर के नाम पर से ही महाराष्ट्र राजडानी मुंबई का नाम रखा गया था। मुंबा दिरी मंदिर में मुंबा देवी की नारंगी चेरे वाली दजज़त की प्रतिमा स्थापी थे और उनके साथ जगदंबा और मा अन्द पुरुणा भी विराजमाल है और कहते हैं कि यहां के मच्छुआरों की रक्षा मा मुंबा करती हैं और उन पर किसी भी तरह की आ यह रूप कब चमतकार में तब दिन हो गया पता ही नहीं चला और दोस्तों आज भी लोग पूरी श्रद्दा के साथ मुंबा दिरी मंदिर में दर्शन करने आते हैं एक जन्वारी के दिन नए साल की शुरुआत करने के लिए श्रद्दालू माताजी के दर्शन करने के लिए कहां कहां से आए और कितनी भीड़ थी और मैं आज आपको दिखाती हूँ राजस्थान, करनाटक, तमिल लाडू, आंध्रप्रदेश कहां कहां से लोग माताजी के दर्शन करने आए कितनी लाइन हैं देखिए इससे पता चलता है कि आज भी लोग बगवान के उपर कितनी शद्दा रखते हैं उन भीड़ में कितने कैंसर ग्रस्थ भी हैं और कई-कई भीमार इसे ग्रस्थ लोग कहां कहां से पूरी शद्दा और विश्वास के साथ मुंबा देवी के दर्शन करने आए हैं मुंबाई समरुद्व और बीडभड वाला इलाका होने के बावजूद मताजी के आसपासे क्षेत्र में कोई लुटपाट और बड़ी दुरगटना नहीं होती हैं मुंबादेवी में अन्य समाज के लोग इतनी शद्दा रखते हैं कि जितनी कोली और उत्तर भारतियों भी रखते हैं इससे लोग देश के एकता का प्रतिक भी मानते हैं दोस्तों भीड़ भाड़ वाली बेहद ही व्यस्ता मुंबाई नगरी में इस लंबी कतार को देखकर ही पता चलता हैं कि उनकी शद्दा आज भी वैसे ही अकबंध हैं कितनी भी भी भीड़ो लेकिन पूरी शद्दा और विश्वास के साथ माताजी के दर्शन करने आते हैं और आशीरवाद लेते हैं दोस्तों यही है मुंबादेवे के उपर के शद्दा लोग की शद्दा